नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel draw with Raman में। तो रोज़ की तरह चलिए फिर कुछ नया बनाते हैं। दोस्तों, मेरे फर्स्ट Perspective Drawing के बाद मुझे रिक्वेस्ट बहुत सारे आए थे कि आप Perspective Drawing में कुछ और दिखाइए। तो आज हम एक और Perspective Drawing करेंगे सेम नोटबुक पे, जो मेरी स्केच बुक है। आप देख सकते हो लेफ्ट साइड में वो फर्स्ट स्केच है मेरा जो पर्सपेक्टिव मैंने किया था। अगर आपने वो tutorial नहीं देखा है तो वो जाकर देखें। ये आ, हम आज जो कर रहे हैं ये भी सेम method है। मैं फिर से लाइनिंग के बारे में आपको नहीं बता रहा हूँ। ये हम एक रेलवे स्टेशन बना रहे हैं। तो ये मैं जन जो मेरी राइट साइड में जो मैंने दो लाइनें तानी हुई हैं, एंगुलर लाइंस हैं जो, उस पर हम ट्रेन के जो कंपार्टमेंट होते हैं उसको बनाना मैंने शुरू किया है। तो आप देखिए ये कैसे ट्रेन जैसे जैसे दूर जा रही है वैनिशिंग पॉइंट पे जाके एकदम छोटी हो जा रही है। और मुझे लगता है अगर आप ड्राइंग फील्ड में हो तो ये हर एक बच्चे को पता है कि स्टार्टिंग से उसे ट्रेन या बस जो भी चीज़ है ये समझना ज़रूरी है कि दूर जैसे जैसे जो चीज़ें जाएंगी, जो लंबी चीज़ें होंगी दूर में जाकर वो छोटी हो जाएंगी और पास जैसे जैसे आएंगी उनकी हाइट ज़्यादा रहेगी। तो ये जो ट्रेन है ये स्टेशन पर खड़ी है, तो हमने वैनिशिंग पॉइंट पे जाके इसको एकदम छोटा कर दिया है और सामने जैसे जैसे आ रहा है वो बड़ा होते जा रहा है। अब इसके साथ हम जो हमारा विंडो होगा उसके लिए भी हमने लाइनें टान ली हैं और उसके ऊपर बेस्ड करके ही हम जो विंडोज़ हैं वो बनाएंगे। ये देखिए बहुत इजी हो जाता है जब आपको ऐसे एंगुलर लाइंस मिल जाते हैं बनाना। बहुत लोग ये गलती करते हैं कि बिना ऐसे लाइन के, बिना पर्सपेक्टिव के नॉलेज के बनाने जाते हैं और फिर वो पर्सपेक्टिव गलत तो सब कुछ गलत। और मैं फिर आपको बताता हूँ कि आप कि ये जो लाइन है ये आप बिना स्केल यूज़ करें बनाएं। स्केल यूज़ करके आप बहुत इजीली बना सकते हो। बहुत लोग ये बोलते हैं कि जब हमारे पास टूल अवेलेबल है तो हम क्यों ना करें। उससे प्रॉब्लम क्या होती है कि आप स्केल तो यूज़ करोगे तब आपकी स्ट्रेट लाइन होगी, लेकिन आपके पास प्रैक्टिस नहीं रहेगी स्ट्रेट लाइन करने की। और बिना स्केल के आप यूज़ करोगे तो शुरू में थोड़ी आपको प्रॉब्लम होगी, लेकिन धीरे धीरे आपको स्ट्रेट लाइन करनी आ जाएगी। एंड स्ट्रेट लाइन और सर्कुलर, ये दो लाइन आपको आनी बहुत ज़रूरी है। तो ये मैं छोटे-छोटे विंडोज़ जो है बना रहे हैं और ये मैं जो बना रहा हूँ ये विंडोज, ये आप ध्यान रखें दूर में जैसे जैसे जा रहा है इसकी जो विड्थ है, माने दो लाइनों के बीच का गैप है वो भी कम होते जा रहा है। तो ये देखिए ये ट्रेन का कंपार्टमेंट का एक ऑलमोस्ट हमने स्ट्रक्चर तैयार कर लिया है। अब जो एंगुलर लाइन्स है वैनिशिंग पॉइंट के थ्रू और भी मैं लाइन टान ले रहा हूँ ताकि हमें पूरा जो शेड स्ट्रक्चर है प्लेटफॉर्म का उसको भी तैयार करना है। तो ये एंगुलर लाइंस जब भी आप टाने लेफ्ट टू राइट उसको पूरा कंप्लीट करें ताकि आपको हर एक एंगल की पूरी पूरी वहाँ पर नॉलेज हो कि ये लाइन अगर इस एंगल से स्टार्ट हो रहा है तो ये कहाँ पर हमें ख़त्म करना है।
ये आ, मैं जो डोर एरिया है वो बना ले रहा हूँ। मैंने ट्रेन की बहुत सारी सीनरी देखी है जो beginners करते हैं, उसमें सबसे बड़ा प्रॉब्लम रहता है कि आप आ, बहुत सारे सीनरी में डोर जो है वो इतना छोटा होता है कि जो शख्स बाहर खड़ा है, जो आदमी बाहर खड़ा है, वो उसके अंदर जा नहीं सकता है, तो वो पर्सपेक्टिवली रॉन्ग है। तो इसीलिए आप जब एक ह्यूमन फिगर कर रहे हो तो डोर को भी आपको उस हाइट का बनाना होगा कि वो बंदा उसके अंदर इन कर सके, जा सके। ये बहुत ज़रूरी होता है और ये तभी आप कर सकोगे जबकि आपके पास हर पर्सपेक्टिव करने की लाइनें मौजूद होंगी कि दूर से कोई बंदा आ रहा है तो वो कितना बड़ा होगा, सामने वो शख्स खड़ा है तो वो कितना बड़ा होगा, और प्रोपोर्शनेटली हमारा डोर भी उसी तरह से उस हाइट का होगा। तभी वो बंदा चाहे वो मेल फिगर हो या फीमेल फिगर हो, उसके अंदर में एंटर कर सकता है। अभी प्लेटफॉर्म से ट्रेन में थोड़ी सी गैप होती है तो हमने जो कंपार्टमेंट्स हैं, जो बॉगी हैं, उनसे थोड़ा सा गैप कर लिया है प्लेटफॉर्म के एरिया को। और यहाँ पर जो स्टेयर केसेस होते हैं ट्रेन में चढ़ने के लिए वो मैं बना रहा हूँ। तो ऑलमोस्ट ट्रेन का काम तो हमारा कंप्लीट है। अब हमें ह्यूमन फिगर पर ध्यान देना होगा। और ये मैं एक जस्ट रफ स्केच बना रहा हूँ ह्यूमन फिगर का। Watercolor में आपको एक चीज़ ध्यान देना होगा कि आप बहुत ज़्यादा डिटेल करने ना जाएं। बहुत ज़्यादा आप डिटेल करोगे तो वो पेंसिल को आपको हल्का सा ही यूज़ करना पड़ेगा ताकि आप कम से कम इरेजर यूज़ कर सको, क्योंकि ज़्यादा आप डिटेलिंग करोगे तो ज़्यादा आपको रब करना पड़ेगा, कहीं कुछ गलत हुआ तो फिर उसे आपको ठीक करना पड़ेगा। अब ये जो सेट का स्ट्रक्चर है ये मैं कर ले रहा हूँ। ये सिंपल सा, इसमें कोई बहुत ज़्यादा डिटेलिंग नहीं है, जस्ट एंगुलर वे में जो भी मुझे समझ में आ रहा है कि ऐसा ये प्लेटफॉर्म का होता है, जो मैंने देखा है या जो भी रेफरेंसेस मेरे सामने हैं उनको देख करके जो स्ट्रक्चर होता है मैं उस तरह का कर ले रहा हूँ। और लास्ट में मैं आऊँगा ह्यूमन फिगर पर। ह्यूमन फिगर में अगर आपने मेरे पहले के tutorial नहीं देखे हैं जहां मैंने स्टिक फिगर के थ्रू बनाया है, तो आप उस tutorial को आप देख लें, क्योंकि आपको उससे ह्यूमन फिगर करने में बहुत ही सहूलियत होगी, आप बहुत ईजिली कर पाओगे उन ह्यूमन फिगर्स को। और उससे आपको पता चलेगा कि डिटेलिंग की उतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है, और ऐसा भी नहीं है कि आप स्टार्टिंग में ही हर चीज़ आपको जाननी ज़रूरी है कि कहाँ पर आपका स्केलेटन होगा, कहाँ बोन्स स्ट्रक्चर कैसे होंगे, वो सब कुछ भी उतना जानना बहुत ज़रूरी नहीं है। मैं ये नहीं बोलूँगा कि वो ज़रूरी नहीं है, बट फॉर beginners के लिए आप उतने डिटेल में ना जाएं। आप पहले स्टिक फिगर पर ध्यान दें, जैसे जैसे आप स्टिक फिगर जान जाओगे वैसे वैसे आपको करने में, फ्री हैंड ड्राइंग करने में आपको ईजी रहेगा, आप आराम से कर सकते हो। तो चलिए अब हम अपना फर्स्ट जो ह्यूमन फिगर है उसको हम स्टार्ट करते हैं। मैं यहाँ पे एक फीमेल फिगर करूँगा जो कि ट्रेन के डोर के पास में है, और ये आ, कोरोना के टाइम का चूँकि अभी चल रहा है तो हम जो भी अभी करेंगे अभी फिगर को मास्क में पहना होगा। मैंने जो पहला ड्राइंग किया था उसमें मैंने मास्क नहीं दिखाया था, मैं इस ड्राइंग में मास्क दिखा रहा हूँ क्योंकि अभी स्टेशन पे ट्रेन में चढ़ने होती है, ये सब मास्क मैंडेटरी है कि आपको पहनना ही पड़ेगा। तो जस्ट ये जैसे स्टिक फिगर मैंने आपको बताया था, स्टिक फिगर के थ्रू मैं पहले इसका जस्ट स्ट्रक्चर तैयार कर ले रहा हूँ।
ये जो लेडी हैं ये पीठ पे एक जो बैग होता है वो इन्होंने लिया हुआ है और हाथ में इनका एक बड़ा लगेज है जो प्लेटफॉर्म के ऊपर ये खड़ी हैं वहाँ पर है। तो ये जो पीठ वाला बैग है ये मैं फटाफट कंप्लीट कर लेता हूँ और करके अब ये जो हाथ में जो डिटेल्स है वो मैं बना रहा हूँ, हाथ में डिटेल्स करके अब यहाँ पर हम वो सूटकेस करेंगे। सूटकेस इन्होंने जो पकड़ा हुआ है उसे एक चीज़ आप ध्यान रखिएगा, पीछे का जो ट्रेन का कंपार्टमेंट है वो अभी दिख रहा है, आप उसे अभी रब करने ना जाएं। आप इन चीज़ों में ना जाएं कि आप जितना कम से कम आप इरेजर यूज़ करें। ये नहीं कि अभी वो पीछे ट्रेन की लाइन दिख रही है मुझे पहले उसको रब करना है। Watercolor में ये ज़रूरी नहीं होता है, आप जब कलर करोगे वो उतना ज़्यादा विजिबल नहीं होगा और हल्के हाथ से आपको पेंसिल करना है। आप जितना हल्का हाथ से पेंसिल करो, ये बस ध्यान रखकर करो कि ये पेंसिल आपको समझने के लिए सफिशिएंट होना चाहिए। मैं थोड़ा सा डार्क इसलिए कर रहा हूँ, मतलब जो नेचुरली मैं करता हूँ उससे मैंने यहाँ पर थोड़ा सा डार्क किया ताकि कैमरा में वो अच्छी तरह से आ सके और आप समझ सको, क्योंकि मेन पर्पज़ इस tutorial का Pencil Drawing दिखाना है, ना कि कलर। मैं इसमें कोई कलरिंग नहीं कर रहा हूँ। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि अगर मैं पेंसिल ड्रॉ करके कलर करता हूँ तो ऑलमोस्ट हाफ एन आवर से ऊपर चली जाती है जो वीडियो की लेंथ है, और वो फिर मुश्किल होती है। मैंने अपने पहले tutorial में भी बोला है कि लोग उतना टाइम नहीं देते हैं, किसी के पास इतना टाइम शायद नहीं है, सब बिजी हैं। एनीवे, ये जो नेक्स्ट फिगर है उसके पीछे जो खड़ा है ये एक यंग लड़का है। तो अभी सामने मैंने लेडी को किया और यंग लड़का इसका भी सेम है, आप पीठ पे इसने भी बैग लिया हुआ है। तो सेम जो स्टिक फिगर method है उससे मैंने इसका पहले एक सिंगल लाइन पे हैंड बनाया और फिर मैं इसके पीछे के बैग को बना रहा हूँ। ये चीज़ आप ध्यान रखें, मैंने सिंगल लाइन का जो हैंड बनाया ये बनाना बहुत ईजी होता है रादर देन कि आप पूरा का पूरा डिटेल करने जाएं। उससे क्या होता है, आपको हैंड की जो कितनी लंबाई होनी चाहिए, लेंथ होनी चाहिए, उसका आपको ईजिली ज्ञान हो जाता है। और अगर आपको प्रॉब्लम हो रहा है तो एक लाइन आपको मिटानी पड़ेगी, जो कि आपके लिए बहुत ईजी होता है। अब देखिए, मैं उस सिंगल लाइन पर ही मैंने उसके शर्ट का बाजू बनाया और उस पर मैंने हाथ को बना दिया। ठीक है, आप देख रहे हो जितना इजी जब आप बनाने जाओगे हो सकता है आपसे फर्स्ट बार में नहीं बने, बट ये जो method है ये इजी है। आप एक दो बार, चार पांच बार यूज़ करो, यूज़ करने के बाद आपको खुद पता चलेगा कि आप इजीली अब कर सकते हो। इसने भी सेम एक सूटकेस लिया हुआ है और सेम है ऑलमोस्ट, तो सूटकेस जो स्टेशन पे प्लेटफॉर्म पे है उस पर रखा हुआ है और ये लोग अब चलने की तैयारी कर रहे हैं। बस आप ये ध्यान रखो कि मैंने जो हाइट, अभी जो यंग लड़का है, जो यंग लेडी है सामने, इनकी हाइट ऑलमोस्ट सेम रखी है। अब इसके बाद मैं जो एक थर्ड फिगर क्रिएट करूँगा, मैं वो एक मैच्योर्ड आदमी की करूँगा, उसकी हाइट हमें थोड़ी सी मैंने इनसे ज़्यादा रखनी है।
अब ये लोग चूंकि एक सिंगल लाइन में है, ये आगे पीछे नहीं है, सिंगल लाइन में है डोर के सामने, इसलिए जो पर्सपेक्टिव है, आप यह ना सोचें कि पीछे वैनिशिंग पॉइंट है तो ये जो शख्स है, ये जो आदमी मैं बना रहा हूँ उसकी हाइट छोटी होगी, नहीं, ये चूंकि बड़ा आदमी है, इसके सामने का जो लड़का है यंग लड़का है, तो इसलिए उसकी हाइट को मैंने थोड़ा सा कम रखा है। हाँ, इस आदमी के पीछे अगर कोई मैं सिंपल से एक करके आपको दिखा दूंगा, वो उसकी हाइट को छोटी रखनी होगी क्योंकि वो डिस्टेंस में इससे दूर है। अभी इस बंदे ने चश्मा पहना हुआ है और मास्क लगाया हुआ है, सेम इसका भी मैं जस्ट स्टिक फिगर की तरह पहले ब्लॉक्स बना ले रहा हूँ। ब्लॉक बनाकर मैं इसके हाथों को उस तरह से ही बनाऊंगा। और दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। मैं बार-बार बोलता हूँ, मुझे आपका साथ चाहिए, क्योंकि अगर सब्सक्राइबर मिलते हैं, कमेंट्स आता है, तो एक मोटिवेशन मिलता है चैनल को आगे बढ़ाने का। अदरवाइज़ और इससे मुझे कोई लाभ नहीं है इस चैनल से। मैं जो जानता हूँ मैं जस्ट आपसे शेयर कर रहा हूँ, बट अगर सब्सक्राइबर नहीं आते हैं और चैनल ग्रो नहीं करता है तो फिर मुश्किल होती है। इसलिए चैनल के ग्रोथ के लिए आप सपोर्ट करें, सब्सक्राइब करें और लोगों तक पहुंचाएं और जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें। अभी इस बंदे ने भी एक ट्रॉली लिया हुआ है, ट्रॉली बैग जो होती है, और उसको मैं जल्दी से बना देता हूँ यहाँ पर। और हाँ दोस्तों, आप अपना कमेंट करके ज़रूर मुझे बताना कि नेक्स्ट ट्यूटोरियल जो होगी वो आप क्या देखना चाहते हो। आप इस तरह की Pencil Drawing देखना चाहते हो, कलरफुल सीनरी देखना चाहते हो, पोर्ट्रेट पर देखना चाहते हो, या जो भी आपके मन में होगा, जो भी आपकी ज़रूरतें होंगी आप मुझे बता सकते हो, तो नेक्स्ट ट्यूटोरियल में जरूर लाऊंगा। अब ये मैं पीछे में एक हल्का सा एक फिगर कर रहा हूँ, इसको मैं डिटेल नहीं करूँगा, बट इसकी हाइट मैंने कम रखी है क्योंकि ये वैनिशिंग पॉइंट की तरफ है। लेफ्ट साइड में दुकानें हैं कुछ ज़्यादा या कुछ भी आप फेंसेस समझ सकते हो, तो उसमें मैं ज़्यादा डिटेल नहीं कर रहा हूँ। तो आशा है आपको ये सीनरी पसंद आई होगी। तो नेक्स्ट टॉपिक में फिर से आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए थैंक यू, शुक्रिया, बाय बाय।